फ्रेंड्स, मैं Dr Deepak Gupta ayodhya से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग बात करेंगे जो इतनी गर्मी पड़ रही है, लू चल रही है, इससे कैसे बचा जाए, इस लू में, इस गर्मी में हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि लू क्या होता है। गर्मी में जब सूरज बहुत तेज़ धूप होता है और टेम्परेचर बढ़ जाता है तो गर्माहट के साथ जो हवा चलती है उसी को लू बोलते हैं। मतलब हवा के साथ गर्मा गर्म हवा जो चलती है उसी को लू बोलते हैं। अगर वो हमारे शरीर में पड़ेगी तो हमें क्या क्या दिक्कत हो सकता है। देखिए, अगर हम बाहर निकलते हैं गर्मियों में और हमें लू लगती है तो हमें बुखार हो सकता है, डिहाइड्रेशन हो सकता है, चक्कर आ सकता है, सिर दर्द हो सकता है और भी बहुत सारी बीमारियाँ बीमारियाँ हो सकती हैं। तो इसलिए हमें लू से बचना चाहिए। और लू से बचने के लिए सबसे जो बढ़िया उपाय है कि कोशिश करें कि 12 बजे से 3 बजे तक आप बाहर ही ना निकलें। सबसे पहला उपाय ये, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो लू लगती है, गर्म हवा लगती है, वो आपका 12 बजे से 3 बजे तक ही लगती है। ठीक है, उससे पहले और उसके बाद में थोड़ा टेम्परेचर डाउन हो जाता है। तो कोशिश करें कि 12 बजे से 3 बजे तक घर से बाहर ना निकलें। अगर किन्हीं कारणवश आपको बाहर निकलना पड़ रहा है तो सिर पे गमछा, टोपी, रुमाल रख के निकलें। और जब भी बाहर निकलें, टेम्परेचर बढ़ेगा तो डिहाइड्रेशन होगा, पानी की कमी होगी शरीर में, तो पानी का बोतल साथ में लेके चलें। हो सके तो अगर आप पानी में अगर ग्लूकोज मिला के डाल के पिए तो और फ़ायदा करेगा आपको। तो लू से बचने के लिए जब भी आप बाहर निकले पानी लेके चलें और पानी में अगर ग्लूकोज मिला सकते हैं तो मिला के चलें और उससे आपको चक्कर नहीं आएगा और डिहाइड्रेशन नहीं होगा। अगर मान लीजिए कि आपको पानी, आप पानी नहीं लिए हैं और आप बाहर निकल गए, तो ऐसा नहीं कि आपको प्यास लगी है तो जाके चाय पी ले, कॉफ़ी पी ले या शराब पी ले, ऐसा कभी ना करें, क्योंकि ये सब चीज़ें होती हैं एक तरह से डायूरेटिक का काम करती हैं। डायूरेटिक मतलब कि हमारे शरीर से पानी निकालती हैं। एक तो हमारे शरीर में गर्मी की वजह से पानी की कमी ऐसे है, और दूसरी बात, हम चाय कॉफ़ी पी लेंगे, शराब पी लेंगे तो शरीर से पानी और निकल जाएगा, फिर हम डिहाइड्रेट हो जाएंगे। हो सकता है डिहाइड्रेशन की वजह से हमें चक्कर आ जाए, सिर में दर्द हो, बुखार हो, या फिर हम कोमा में भी जा सकते हैं। जब भी आप लू में बाहर निकले, आपको प्यास लगी हो या ना लगी हो, ये अलग मैटर है, लेकिन आप हर 10-15 मिनट पे थोड़ा-थोड़ा पानी पीते रहें। इससे आप हाइड्रेट रहेंगे, आपको बीमारी कम होगा, शरीर में हाइड्रेशन बना रहेगा, चुस्त दुरुस्त रहेंगे, सुस्ती नहीं आएगी, चक्कर नहीं आएगा आपको, सिर में दर्द नहीं होगा।
अगर आप पानी लेके नहीं गए हैं तो बाहर से पानी लेके पी लीजिए तो लू से बच बच सकते हैं। और पानी के साथ अगर आपको नींबू पानी कहीं मिल जाए तो नींबू पानी पी लीजिए। नींबू पानी अगर चीनी मिला कर पीते हैं तो उसमें इलेक्ट्रोलाइट का कॉम्बिनेशन होता है, कार्बोहाइड्रेट भी होगा और सोडियम पोटेशियम भी होगा, तो जिसकी वजह से आपको लू में काफ़ी, लू से बचने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। और दूसरा चीज़, अगर आपको आम का पन्ना मिल जाए, आम का पन्ना मिल जाए तो हाइड्रेशन काम करते हैं। जब भी आप बाहर निकलें, कहीं अगर आम का पन्ना मिले तो उसको कोशिश करें कि पी लें, उससे आप हाइड्रेट रहेंगे और आप लू से बचे रहेंगे। इस समय आपको बेल का शरबत मिलता है, अगर आप बेल का शरबत मिल जाए तो उसको पिएं, उसमें फाइबर्स होते हैं और वो शरीर को हाइड्रेट किए रहता है। तो कोशिश करें कि बेल का शरबत मिल जाए तो लू में उसका सेवन करें। और दूसरी चीज़, अगर आप बाहर जा रहे हैं कहीं लू में इमरजेंसी में निकलना पड़ रहा है या फिर मालूम है कि हमको दोपहर में निकलना ही निकलना है, तो कोशिश करें कि सिंपल डाइट लें, प्रोटीन डाइट कम से कम लें, क्योंकि प्रोटीन डाइट लेंगे तो डाइजेशन में दिक्कत होगा आपको। इसलिए कोशिश करें कि सिंपल डाइट लें और उसमें भी कोशिश करें कि आप लिक्विड डाइट लें। अगर लिक्विड डाइट लेते हैं तो डाइजेशन आराम से हो जाएगा। बाकी लू से बचने के लिए आप खीरा हुआ, ककड़ी हुआ, ये सब चीज़ें खा सकते हैं। और पानी का यूज बहुत ज़्यादा करना है, प्यास लगे ना लगे आपको पानी पीना है। अगर आप नहीं पानी पिएंगे तो लू से आपको चक्कर आएगा, कमजोरी होगी, ये सब तो होगा ही, एक बहुत भयानक बीमारी और हो जाएगी, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, जिसकी जिसकी वजह से आपको पेशाब में जलन हो जाएगा। पानी लू, लू लगेगा, टेम्परेचर हाई होगा तो पेशाब में आपको जलन हो सकता है, यानी यूटीआई हो सकता है, पेशाब में इन्फेक्शन हो सकता है। जब रात में आप पेशाब करेंगे तो पेशाब में जलन होगा और पेशाब निकलेगा नहीं, तो आपको पेशाब का इन्फेक्शन भी हो सकता है। इसलिए लू से बचने के लिए पानी पीना बहुत ज़रूरी है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। किसी वीडियो पर अगर आपको किसी टॉपिक पे आपको वीडियो बनवाना है या फिर जानकारी चाहिए तो कमेंट करें। Thank you.